हेलो फैंट्स दीपक एडी वर्ल एजुकेशनल एंड टेक्निकल चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त दीपक इस वीडियो में मैं एक्सप्रेंड करने वाला हूँ एक वर्टसप का फीचर जो हाली के कुछ दिनों में वर्टसप मैसेंजर मे एड किया गया है जिसकी हम सबको तलास्ती काफी टाइम से हैं दोस्तो वो फीचर क्या है बहुत ही अच्छा फीचर है बहुत यूज का फीचर है और हमें उसके बारे में जानकारी होनी बहुत जरूरी है और आप उसको जानते नहीं होंगे इसलिए मैं आज यह वीडियो आपके लिए पब्लिश कर रहा हूं तो उसके लिए जरूर है कि यह वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए और दोस्तों ऐसे ही टेक्निकल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सकाइब कर लीजिए उसके लिए वीडियो के नीचे आप देखो कि कर लेता हूं उसके बाद इसमें हम चेक करते हैं कि ऐसा कॉन सा फीचर है वर्टसप में जो एड़ किया गया है दोस्तों क्या होता है कि मैं हाप एक कॉन्टेक्ट ओपन करता हूं अभी तक क्या था कि हम वर्टसप से केवर्ट फाइल्स वगरा ओडियो वीडियो ही शेयर कर सकते थे अभी क्या है इसमें पहला नया फीचर यह है कि हम वर्टसप के जरीए कोई वी एप्लिकेशन भी आसानी से अब शेयर कर पाएंगे मतलब आ अप्लिकेशन शेयर करना चाहते हो किसी वाठसप के जरीए भी यह पॉसीबल हो गया है कि हम अपने काउनटेक्ट से एक जिगह से दूसरे काउनटेक्ट जब आपने मैसेंजर को अपडेट किया होगा अपडेट करने के बाद यह फीचर से आपको आपके जो वर्टसप मैसेंजर है उसमें आपको मिल जाएंगे और आपको उनका यूज़ कर सकते हो अभी मैं हाँ देखूंगा यहां में मेरे आडियो वीडियो फाइल सारी दिखा जलता है यह AP के application के लिए होता है जैसे ऊपर MP3 लिखा रहा है MP3 ओडियो फाइल के लिए होता है MP4 वीडियो के लिए होता है तो यह application है अब यहां मैंने जैसी browse पे क्लिक करके वहां पे documents को open किया तो application भी दिखाई दे रही है old version में हमें application दिखाई देती ही नहीं है हम उनक क्या है Upload है अब अप्लोड हो रही है और UPcanoir होने के बाग यह pipeline की जो हम इस content के पास चली जाएगी तो यह ए फाइल हो रही है मैं इसको send में करता हूं मैं इसको cancel कर देता हूं कि मुझे भी send में करना है तो मैंने cancel कर दिया क्योंकि हमारी फाइल अप्लोड हो रही है तो डेफिनिटली सी बात है तो यह पहुंची जाएगी दूसरा फीचर क्या था दूसरा फीचर यह दोस्तों कि अभी जो audio या video या कोई भी चीज है हम send करते थे वह maximum 16 MB 16 MB या 25 MB तक हम send कर सकते थे बट अभी जो हम application share कर सकते हैं या document में कोई audio share करेंगे तो इस चीज के लिए जो यह storage है उसको बढ़ा दिये गया है अब हम जो file send करेंगे वह maximum 100 MB तक हम send कर सकते हैं जी हां दोस्तों यह नया feature एक और हम 100 MB तक की file whatsapp के जरीए share कर सकते हैं चलो इसको यह video check कर लेता हूं तो यहां पर गया मैं और उसके बाद मैंने यहां से वीडियो पर click कर लिया और यह कुछ videos दे रखें यहां पर और आप यह देखोगे यह video आप देखोगे पहला video जो है 50 MB का है 50 MB का है 50.70 MB का है तो मैं यह कोसिस करता हूं उसको send करने कि यह complete send होता है कि नहीं होता है तो इस पर click कर देते हैं click करने के बाद यह कहरा है send करना है तो send click कर दीजिए इसने mail से बिल्कुल नहीं पूछा कि इसमें से कितना partition आपको send करना है क्योंकि यह पूरा send हो सकता है 100 MB से कम है अब यह जो है loading media कह रहा है मतलब यह आपका प्रिपेर हो रहा है send होने के लिए आप यह फाइल upload होगी और आसनी से आप इसको send कर सकते हो यह तो केवल 50 MB की फाइल थी आपकी अब इससे ज्यादा आप 100 MB तक की फाइल को आप आसनी से जरीए send कर सकते हो तो दोस्तों यह थे नए फीचर्स आपके जो WhatsApp Messenger में हाली के कुछ दुनों में add किये गए इसके लिए जरूरी है कि आप अपने WhatsApp Messenger को जल्दी से update कर लीजिए ताकि आप कोई वी गेम शेयर कर सको कोई बड़ी वीडियो शेयर कर सको बड़े साइज की जो वीडियो अगर है audio वगर है कोई file वगर है वह आप share कर पाओ इसके लिए आप अपने WhatsApp Messenger को update कर लीजिए और दोस्तों ऐसे ही more वीडियो के लिए आप हमारे टेक्निकल चैनल को subscribe कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से वीडियो के नीचे like बटन है उसको click कर दीजिए thank you दोस्तो have a nice day